वेलकम टू मैं चैनल जीरकर नॉलेच आज का हमारा टॉपिक जो एच एससे जम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो है एड्मिस्टेटिव डिवीजिन्स जिसको हम कहते है हिंदी में प्रशासनेक प्रभाग हर्याना से मैं उनको चाहूंगी कि वो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना भोलें अगर आपको मैटर पसंदा है तो सो हमारा टोपिक है अड्मिस्टेटिव डिवीजिन्स, उसमें सबको पता होगा कि हमारे पास जो डिवीजिन्स हैं हर्याना में वो छे हैं यानिकि सिख्स हैं तो हम उंकर पहले हैं या अमबाला है जो पहला पूछ्छित्र- फिर पन्छ कुला एंड यमुनानगर ठीक है जी अम्बाला, कुशित्र, वंचकुला एंड यमुनानगर इसी तरह से फरीदाबाद में सबसे पहले फरीदाबाद फिर पलवल एंड नू ठीक है जी इसी तरह से फरीदाबाद में सबसे पहले फरीदाबाद एंड नेक्स्ट महिंदरगर एंड रिवाड़ी ठीक है तो अम्बाला, फरीदाबाद और गुरुगराम हमने कर रहा है इन तिनों ही डिविजन में जो डिस्टिक पहला आएगा वो अम्बाला, फरीदाबाद, गुरुगराम तो आना ही है तो बाकी दो कौन से आएगे महिंदरगर एंड रिवाड़ी इसी तरह से हिसार में सबसे पहले हिसार हिसार से ही सिर्षण ठीक है देन जीन्द एंड फतेहबाद ठीक है जी तो अम्बाला, फरीदाबाद, गुरुगराम और हिसार हमने त्यार कर रहा है जिन में तीनों में चारों में जो अपनी ही डिस्ट के वो आएंगे अम्बाला, फरीदाबाद, गुरुगराम हिसार में ही अम्बाला, फरीदाबाद, गुरुगराम हिसार आएंगे जो बाकी है वो आप एजिली याद कर सकते है इसी तरह से रोतर्क आता है जो नेक्स्ट है रोतर्क में नेक्स्ट आएंगे सबसे पहले रोतर्क फिर सोनिपत रोतर्क सोनिपत जजर भीवानी और चवक्री दातरी ये वाले क्वेश्ट आएंगे बहुत पूछा जारे है इसलिए से ध्यान रखे यह सबसे इंपॉर्टन्ट है इसलिए इंपॉर्टन कोशन अपने आप यह आजाता है अक्य तो रोतर्क में रोतर्क हुद आएगए अडेन वानी और चक्री दातरी नेक्स्ट गर्नाल में कवर्नाल घुद आएगा सबसे पहले इसलिए पानीपत तो आप वहाँ पर डिरेक्ट टांस लिखेंगे कि कितने डिविजन हैं, डिविजन है हमारे पास 6, और कौन कौन से हैं, इनकेस इंटर्विव में पूछ लेते हैं, तो आप बताएंगे, अंबाला, फरीदाबाद, गुरुकराम, हिसार, रोतक, करनाल, और डिस्टिक्ट में पूछ लेते हैं, तो आपके पास आएंगे, ये 22, ठीक है, डिरेक्ट डिरेक्ट टांस लिखेंगे, और डिरेक्ट अंसर के एक्समेशन ये है, अंबाला में, अंबाला है, कुशेत्र, पंचकुला, यम्नानगर, फरीदाबाद में, फरीदाबाद तो आएगा ही, देन पल करनाल में करनाल आएगा ही, कर्थलेंट पैनिबत, ठीक है, तो अगर ग्रेशन आ जाता है, ये किस डिवीजिन में है, तो रोतक इस यार आंसर, ठीक है, मिनिमम का इसलिए कम चांसे बनते हैं, बिकर्ज देरा थी डिवीजिन, फरीदाबाद, घुरुकराम, एंड करनाल ज है, जिसमें मैक्सिममम डिस्टिक्स है, तो आपका आंसर वहां बनेगा, 1, 2, 3, 4, and 5, आपका फाइव डिस्टिक्स हैं, रोतक इसलिए के आंडर, ठीक है, तो मैक्सिमम का आंसर, आपका कोशन आपका यहां से बनेगा, रोतक है आपका आंसर, ओके, एंड डिवीजिन है, और डिस्टिक्स काइंगे 22, ठीक है, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्स में हमने यह रख रहा है, जैसे detailed answer आ जाते हैं, direct questions पूछेते हैं, इसी में एक चीज एड कर देती हूं दिविजिन जो अभी अभी हमने कर आ है तो अभी हमने डिस्टिक कर आ है लास्ट जो अभी आपने पहले दिखा है डिस्टिक आएंगे अपके 22 ठीक है अभी अभी हमने घरा है दे यार 6 चीक है जी डिविजन हमारे 6 है सब डिविजन हमारे है 72 ट्वेंटी ट्वेंटी ट्रिक सब डिविजन है 72 तहसील है 93 सब तहसील है 50 सब डिविजन है हमारे 6 डिविजन 6 अभी डिविजन 72 डिस्टिक 22 तहसील 93 सब तहसील 50 ब्लॉग आएंगे 140 ब्लॉग आएंगे 140 ब्लॉग आएंगे 140 शिटीज अन टाउंगे 154 चीक है तो डिविजन हमारे कितनी है है six district है है 22 subdivisions 72 तहसील 93 सब तहसील 50 block 140 cities and towns 154 villages आएंगे 6841 and panchayat आएंगे 6212 ठीक है तो यहां से आपको जो यह है तो यहां पर आपका administrative division का topic खदम होता है हम छोटा ही रखें करेंगे इस वीडियो को बिकाज यह याद करना भी बहुत important है जिसमें जो सबसे important आजकर जो question आ रहे है एक्जाम में वह आपका चरकरी दादरी वाला इसको याद करना न भूले और जो students HSC की त्यारी कर रहे हैं और जिनको मेरी वीडियो पसंद आ रहे हैं वो मेरे चैनल को और वीडियो को like, comment, subscribe, share करना न भूले thank you so much